अगर आप अपने घर में मिट्टी भरने का सोच रहे हो ना, ये वीडियो आपको देखना चाहिए। इसमें हम बताएंगे कंपैक्शन कैसे करना है सही से, मिट्टी भरते टाइम कितना मिट्टी लगेगा, टोटल चीज़ हम बात करेंगे। बैक feeling जो कहते हैं ना, सॉइल वैक्स बैक feeling, ये चीज़ें हम बात करने जा रहे हैं। काफ़ी इन्फॉर्मेटिव वीडियो है ये। देखो, मिट्टी भरते टाइम ना कभी भी एक चीज़ हमेशा याद रखना, ये चीज़ें कि कॉम्पैक्शन जब कर रहे हो ना, लेयर बना बना के मिट्टी भरो, ठीक है। जब भी इस तरीके से नहीं कि लाए मिट्टी और उछल दिए हो गया, ऐसे में फर्श खराब हो जाएगा आपका। लेयर बाय लेयर कॉम्पैक्शन कर करके मिट्टी भरो। इसके बाद हम बात कर रहे हैं इसमें मिट्टी हम कितना ट्रॉली मंगाए कि आपका मिट्टी पूरा अच्छी तरीके से भरा जाए। ऐसा ना हो कि मिट्टी की कमी पड़ गई, ऐसा ना हो कि मिट्टी हम ज़्यादा मंगा लिए। तो इसलिए हम मिट्टी का कैलकुलेशन बताने वाले हैं कि बैक feeling में कैसे हम निकाले कि मिट्टी कितना लगेगा। तो वीडियो लास्ट तक देख लेना, कितना भी एरिया हो आप निकालना सीख जाओगे। देखो, मिट्टी भरना है, 40 बाई 20 फीट का एरिया है, टोटल कितना है 800 स्क्वायर फीट। 800 स्क्वायर फीट कितना भी एरिया हो आपका, मान लीजिए कि आपका 50 बाई 60 है, 70 बाई 80 है, 20 बाई 10 है, 30 बाई 40 है, कुछ भी एरिया हो सकता है आपका। सेम प्रोसेस आपको फॉलो करना है। इस दोनों को आप गुना कर लो तो ये आपका एरिया निकल गया है 800 स्क्वायर फीट। क्या निकल गया ना 800 स्क्वायर फीट एरिया। अब आपको मिट्टी कितना अंदर तक भरना है, तो ऊपर से आप नीचे तक माप लो। मान लो कि हमें 4 फीट नीचे भरना है तो 4 से गुना कर दो, तो आठ चौक बत्तीस, बत्तीस सी एफ टी आपका आ गया, क्यूबिक फीट में आ गया। ये हमारा फीट में था, ये वाला यूनिट फीट में था, हम इसको भी गुना कर दिए फीट में, तीनों आ गया, मतलब कि बत्तीस सौ सी एफ टी आपका मिट्टी लगने वाला है। कहाँ? इसको भरने के लिए 4 फीट हम नीचे भरेंगे, बत्तीस सौ सी एफ टी माटी लगेगा। अब हमारा जो एक ट्रैक्टर आता है, ट्रैक्टर से माटी भरेंगे इसमें, तो ट्रैक्टर जो आता है वो आपका अंठानवे से लेके 100 सी एफ टी मिट्टी देता है। एक ट्रॉली हम अगर ट्रैक्टर, एक ट्रैक्टर हम माटी मंगवाते हैं ट्रॉली से, तो अंठानवे से 100 सी एफ टी के बीच में रहता है। मान के चलते हैं अंठानवे सी एफ टी आ रहा है, ठीक है। अब ये जो है सूखा वाला हम मिट्टी भर रहे हैं, तो ये जब कॉम्पैक्शन होगा तो बैठेगा माटी, माटी बैठता है ना, बैठता है तो फिर मिट्टी कम जाता है। तो ये आपका डे तीस प्रतिशत तक ना मिट्टी एक्स्ट्रा लाना पड़ता है। तो 1.3% हम क्या करते हैं, एक्स्ट्रा मिट्टी लाते हैं ड्राई वॉल्यूम में। हम एक्स्ट्रा लाएंगे तो ना इसके लेवल में लाएंगे मिट्टी। अब मान लो कि हम एक्स्ट्रा नहीं लाए तो फिर मिट्टी कम हो जाएगा, कम पड़ जाएगा। तो हम क्या करते हैं, 1.3% तक हम बढ़ा के मिट्टी लाते हैं ताकि हमारा ये फुल फिल हो जाए। 1.3, 1.4 तक आप जा सकते हैं। तो हम 1.4% बढ़ा दिए, तो हम इससे साथ गुना कर दिए, तो ये आपका 4160 सी एफ टी आ गया। कितना आ गया?
चार हज़ार एक सौ साठ सी एफ टी आपका एक्चुअल में माटी लगेगा। हालांकि माटी इतना ही लगेगा, ठीक है, बत्तीस सौ सी एफ टी, लेकिन ये जो सूखा हुआ माटी है उसमें जब पानी मार के बैठाइएगा तो ये इतना लग जाएगा माटी। तो हमें ये वाला माटी फिर कम पड़ जाएगा, इसीलिए हम एक ही साथ लाएंगे ताकि हमारा ये पूरा फुलफिल हो जाए। तो चार हज़ार एक सौ साठ सी एफ टी है। एक ट्रॉली में आपको पता है कि अंठानवे से एक सौ सी एफ टी तक जाता है। तो चलो भाई हम गुना भाग कर लेते हैं। चार हज़ार एक सौ साठ सी एफ टी है, तो इससे हम अंठानवे सी एफ टी से भाग कर दिए तो हमारा कितना ट्रॉली आएगा, बयालीस दशमलव चार चार ट्रॉली आएगा। तो हमारा चार चार ट्रॉली तो नहीं ला सकते हैं ना, तो ये हम तैंतालीस ट्रॉली ले आएंगे माटी। कितना, तैंतालीस ट्रॉली, तैंतालीस ट्रैक्टर। अभी जो आपके इधर भी सेम ही रेट होता होगा, अगर मिट्टी खरीद रहे हैं तो साढ़े सात सौ रुपया, साढ़े छः सौ रुपया से लेके पाँच सौ, पाँच सौ से जनरली स्टार्ट हो जाता है। अगर आपका अपना खेत का मिट्टी है तो पाँच सौ लेगा, और नहीं तो अगर मिट्टी खरीद के ले रहे हो तो साढ़े सात सौ रुपया पर ट्रॉली मिल जाता है अभी, ठीक है। छः सौ से स्टार्ट हो जाता है, साढ़े सात सौ के बीच में जाता है, उससे ज़्यादा नहीं है, हाई रेट में बताया हूँ ये। तो साढ़े सात सौ रुपया से आप तैंतालीस ट्रॉली का गुना कर दो तो बत्तीस हज़ार दो सौ पचास रुपया खर्चा गया। कितना टोटल खर्च, बत्तीस हज़ार दो सौ पचास रुपया का पड़ जाएगा। कितना ट्रैक्टर माटी का, तैंतालीस ट्रैक्टर माटी लग जाएगा। तो ये आप इस तरीका से कैलकुलेशन निकाल सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा लाइक कर देना, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।